नमस्कार साथियों, गौरव ज्ञान धारा में आप सभी का स्वागत है। वन्यजीव अभ्यारण्य अपन पढ़ रहे थे और वन्यजीव अभ्यारण्य को अब और आगे लेकर जाते हैं। यहाँ आप, आप लोगों को ये पैंथर का एक फोटो दिख रहा है, इसका मतलब आज की क्लास में अपन कंजर्वेशन रिजर्व भी पढ़ने वाले हैं। अच्छा, जिन विद्यार्थियों को पता नहीं हो उन्हें बता दूं कि कंजर्वेशन रिजर्व में से मैंने आपको जो जवाई कंजर्वेशन रिजर्व है ना, लेपर्ड एरिया, वो तो मैंने आप लोगों को वहां जाकर बताया है ब्लॉग के माध्यम से, है ना। अभी कोई दस पंद्रह दिन पहले, महीने भर पहले ही वो ब्लॉग दिया था, हम खुद गए थे, नाइट स्टे किया था और फिर वो आप सभी को बताया है। और पैंथर मतलब यूं बीस पच्चीस मीटर की दूरी पे हमने देखे हैं चार पांच पैंथर खुले में विचरण करते हुए। कंजर्वेशन रिजर्व एरिया है, वहां पे लेपर्ड सफारी वगैरह चलती है। जवाई कंजर्वेशन रिजर्व बहुत प्रसिद्ध है। तो आज की क्लास में अपन कंजर्वेशन रिजर्व भी पढ़ने वाले हैं, आखेट निषिद्ध क्षेत्र भी पढ़ने वाले हैं। आखेट निषिद्ध का मतलब होता है आखेट निषिद्ध, ठीक है, यही मतलब होता है इसका। मतलब आखेट का मतलब होता है शिकार, निषिद्ध मतलब रोक है, जिसपे शिकार करने पे जहां रोक है वो आखेट निषिद्ध है। मतलब कहने का मतलब तो वही है कि आखेट निषिद्ध मतलब क्या है आखेट निषिद्ध, ठीक है। कंजर्वेशन रिजर्व का मतलब होता है कंजर्वेशन रिजर्व, ठीक है, वही तरीका है भाई, उसको रिजर्व कर रखा है, आरक्षित क्षेत्र है वो, ठीक है। चलिए, हंसी मजाक खूब हो गई, क्लास को आगे लेकर चलते हैं। आज सुबह नहीं आ पाई ये क्लास, दोपहर दोपहर को जो है सुबह शूट नहीं हो पाई, कुछ मेरे जरूरी काम आ गए थे इस वजह से। तो शाम को मैंने आप लोगों को टेलीग्राम पे इंफॉर्मेशन दे दी थी। जो विद्यार्थी अभी भी यूट्यूब पर कमेंट करके पूछते हैं ना कि सर क्लास क्यों नहीं आई, अब ये वो फलाना टीम का, तो देखो टेलीग्राम से जुड़ना आप लोगों को अनिवार्य ही समझो, वहां से जुड़ जाओ, हर इंफॉर्मेशन आप लोगों को दी जाती, कहीं कुछ पूछने की जरूरत नहीं, सिर्फ हकूनामा टाटा, यानी कोई चिंता नहीं, ठीक है। करें शुरू नोट मेकिंग पैटर्न पे। आज के इसके अंदर अपन दो तो पढ़ेंगे अभ्यारण्य पहले, उसके बाद में अपन पढ़ेंगे आखेट निषिद्ध और उसके बाद में कंजर्वेशन रिजर्व, ठीक है। इस तरीके से पढ़ेंगे। कल की क्लास आएगी वापस, उसमें बच्चे कुछ जितने अभ्यारण्य वो सारे के सारे अपन कल की क्लास में पढ़ लेंगे। आगे बात समझ बड़ा आगे, ठीक है। चलिए भाई शुरू करते हैं। सब वो पहला पढ़ा अपन ताल छापर, ठीक है, ताल छापर अभ्यारण्य। सबसे पहले ये पूछा जाता है कि ताल छापर अभ्यारण्य कहाँ है, तो देखो मैं थान बता दूं, एक सुजानगढ़ नाम री जगह है, सुजानगढ़ है कट चूरू के मायने है। कहाँ है? चूरू में। यूं पूछते हैं कि कहाँ है। देखो आप लोगों को कोई भी टॉपिक पढ़ने से पहले आप लोगों को यह पता होना चाहिए कि प्रश्न कैसे पूछे जाते हैं। तो इसका एक तरीका तो यह है कि आप पीवाईक्यूज देखो, पुराने गत वर्षों के सवाल देखो, या फिर आप लोगों को पैटर्न पता होना चाहिए। तो देखो पूछने का जो तरीका वन्य जीव अभ्यारण्य में, कान खोल के सुन लेना।
एक तो पूछा जाता है सीधा सीधा कि अभ्यारण्य कहाँ है, दूसरी चीज जो पूछी जाती है वो ये पूछी जाती है कि उस अभ्यारण्य में कौन सा जीव जंतु विशेष रूप से पाया जाता है। तीसरी ये पूछी जाती है जैसे राष्ट्रीय उद्यान है, <laughs> राष्ट्रीय उद्यान में काल परसों कोई एक दो कमेंट कर दिया, गुरुजी पांच राष्ट्रीय उद्यान हो गया थे, तीन ही पढ़ा रहे हम, मन खुद नहीं ध्यान को पांच कद हुआ बता, तो बताया उसको बताया था वो सरिस्का को राष्ट्रीय उद्यान बता रहा है, एक और पता नहीं किसको। कैसी कैसी बातें करते हैं, भोली बातें करते हो रहे। अब क्या फलान जी बता दिया या डिक्कन जी भी किताब में दे दिया, उससे मतलब नहीं है। ये चीजें चलती है ऑफिशियल साइट से, और ये चीजें आपको राष्ट्रीय वन नीति के अंदर जो 2023 वाली है ना, उसमें भी मिल, लिखी हुई मिल जाएगी। अब बताओ, सीधी सीधी चीज ध्यान देनी है, सीधा यहां से पढ़ना है भाई। वो कहना हाथ गन्ने रो पानी छाण पीवा वाला आदमी हमें, मतलब यहाँ क्लास आने से पहले यूं समझ लो कि सात जगह से चेक किया जाता है, रीचेक। हम खुद ही अपडेट रहते हैं, लेकिन फिर भी जो है चेक किया जाता है कि अभी तक कोई अपडेट आई तो नहीं, आई हो तो बता दें। अब बताओ चौथा और पांचवा राष्ट्रीय उद्यान बन गया होता तो हम खुद GGD फैक्ट बना के नहीं दे देते आप लोगों को। कैसी बातें करते हो रे बोले। फिर वो कहने का मन होना है ये कौन गोला से है बाबू, ये कहां से प्रकट हुए हैं, वो वाली बातें हो जाती है। अरे जो चीजें बता जाती है उनको उस तरीके से पढ़ लो, फालतू क्यों दिमाग लगाते हो इतना है। फिर कभी मेरे नजरों में वो कमेंट आता है तो फिर देखना उस पर जवाब कैसा <laughs> वहां पे दिया जाता है, एंटी की मिलेगा। चलो सही तरीके से पढ़ो रहे। हाँ तो जो बताए वो डेटा ऑफिशियल चेक करके ही बताए भाई, कोई चेंज होंगे तो वो हम खुद हमारे स्तर पे बता देंगे, आप लोग इतना लोड मत लिया करो, ठीक है। चलो क्या पढ़ रहे थे, ताल छापर चूरू के अंदर है। हाँ मैं बता रहा था कि प्रश्न कैसे पूछे जाते हैं, तो ये एक तो कहाँ है ये पूछा जाता है, एक यदि कोई जानवर स्पेशल वहां का फेमस है वो पूछा जाता है, एक उपनाम यदि है तो पूछा जाता है, जरूरी नहीं कि सबका उपनाम हो, ठीक है। कोई रमेश है तो उसका घर पे भी रमेश ही नाम है, तो जरूरी नहीं है कि रमेश का रामू किया जाए या कोई दूसरा रखा जाए, किसी का नहीं है तो जबरदस्ती दिमाग नहीं लगाना है, ठीक है। और उसके बाद में जैसे ये उसके अंदर कोई स्पेशल जगह आ रही है कोई, ठीक है, तो वो चीजें पूछी जाती है, तो ये चीजें आप लोगों को ध्यान रखनी है। अब पशु परिचर और ये जैसे छोटे एग्जाम है, ठीक है, ग्रेड के हिसाब से देखा जाए तो जैसे छोटे एग्जाम है उनमें ऊपर ऊपर की चीजें पूछी जाती है। तो जब भी आप यदि पशु परिचर की किताब देखोगे तो ये डिटेल मैंने उस, उसके अंदर शामिल भी नहीं की है, क्यों? क्योंकि वो उसके काम की नहीं है। यहां क्यों पढ़ा रहा हूं, क्योंकि यहाँ पे देखो शिक्षक भर्ती वगैरह सब लिखा हुआ है, तो ये सभी के लिए क्लास है, इसलिए डिटेल में, ठीक। चलिए तो देखो उपनाम क्या है, काले हिरणों की शरण स्थली, यानी कि कृष्ण मृग। कृष्ण का मतलब क्या होता है, कृष्ण यानी काला रंग, ठीक है। तो काले हिरण ये देखो यहाँ पे शामिल भी किया गया है, काले हिरण बहुत ज्यादा पाए जाते हैं यहाँ। काले हिरणों की क्या है, शरण स्थली है। और यहाँ पे एक घास पाई जाती है मोचिया साइप्रस, वो यहाँ इनको बहुत प्रिय होती है, मोचिया साइप्रस, ठीक है, इसलिए यहाँ पे ये ज्यादा पाए जाते हैं। भाई कोई ना कोई कारण भी होता है ज्यादा पाए जाने का, ठीक है, तो ये आप लोगों को ध्यान रखनी है। एक जैसे कि मैंने उसमें बताना मैं भूल गया था, जहां पे आप लोगों ने केवलादेव घना पक्षी अभ्यारण्य लिखा है ना, वहां पे एक चीज और लिखना, वहां पे एंचा घास पाई जाती है। क्या एंचा घास पाई जाती है जिसमें पक्षी उलझ के मरते हैं, ठीक है। एक तो ये लाइन लिखनी है। एक लिखना कुट्टू घास पाई जाती है। कुट्टू इसलिए, कुट्टू इसलिए पाई जाती है कि कुट्टू जो है ना वो साइबेरियन जो वहां से सारस आते हैं उनको बहुत प्रिय होती है, इसलिए वो वहां ज्यादा होते हैं, और एंचा घास में फंस के मरते भी हैं। तो ये दोनों ही चीजें आप लोगों को वहां पे लिख देनी है, ठीक है, बता दी मैंने। चलो, तो यहाँ पे ये इसके कारण ये आकर्षित होते हैं, ये यहाँ पे पाए जाते हैं, ठीक है। और इसके अलावा कुर्जा पक्षी भी पाए जाते हैं। अब कुर्जा देखो, विरहणी गीत जो अपन ने पढ़े हैं कल्चर के अंदर, सॉरी, विरहणी गीत जो पढ़े हैं ना, प्रेमी का, प्रेमी के लिए गीत लिखती है, गाती है, या तो फिल्मों में देखे हैं या अपन ने किताबों में पढ़े हैं, ठीक है। रियल स्थिति में अगर थान कटे गीत गाती यूं दिख जाए के प्रेमी की ओर और गीत गा तो आपा क्या के पागल है के, है ना, बावली फीलिंग अजिया करे। तो ये वैसे विरही गीत जो है वो कुर्जा पक्षी को माध्यम बना के भाई कुर्जा जा मेरा जो संदेश उनको दे, ये वाली चीजें मैंने आप लोगों को लोकगीतों के अंदर बता दिया था। तो ये कुर्जा पक्षी भी यहाँ पे पाए जाते हैं। वैसे याद करो मैंने आप लोगों को बताया था खींचन गांव में कुर्जा पक्षी ज्यादा पाए जाते हैं, और खींचन कहाँ है, फलोदी के अंदर। तो वैसे कुर्जा के लिए आप लोगों को क्या ध्यान रखना है, खींचन याद रखना है, ठीक है, खींचन फलोदी वाला ध्यान रखना ही रखना है, ठीक है। चलिए, महाभारत कालीन द्रोणाचार्य, देखो गुरु द्रोणाचार्य जिन्हें कहा जाता है, तो द्रोणाचार्य का आश्रम इस अभ्यारण्य के अंदर बना हुआ है। अच्छा प्रश्न है, इंपॉर्टेंट प्रश्न है, इसलिए इस क्षेत्र को जो है द्रोणपुर के नाम से भी जाना जाता है, लिख लेना, इस क्षेत्र को द्रोणपुर के नाम से भी जाना जाता है, द्रोणाचार्य के नाम से, महाभारत कालीन, ठीक है। इसके अलावा मोचिया साइप्रस आपको मैंने बता ही दिया। 2021 में यहां वन्य जीव प्रबंधन एवं रेगिस्तान परितंत्र प्रशिक्षण केंद्र की स्थापना की गई। अब यह प्रश्न अभी तक बना नहीं है, वैसे ये प्रश्न बना नहीं है, लेकिन आने वाले समय में ये प्रश्न बन सकता है, इसलिए अपन ने इस पे पहले ही नजर डाल दी है। एक तो याद रखना इसमें से सन कौन सा है, बीस इक्कीस। कोई कोई कहते हैं ना ये काम तो उन्नीस बीस है, अपने को ध्यान रखना है बीस इक्कीस, यानी कि दो हजार इक्कीस, बीस इक्कीस में वन्य जीव प्रबंधन और रेगिस्तान परितंत्र प्रशिक्षण केंद्र, ट्रेनिंग प्रशिक्षण केंद्र यानी कि ट्रेनिंग दी जाएगी, ठीक है, इन सबको बचाने से संबंधित, तो ये यहाँ पे ध्यान रखना है। और देखो कुर्जा पक्षी था, देखियो कि नहीं, मैं ध्यान को नहीं, बाकी मैं देखियो कुर्जा टर्मक टू टर्मक टू आवाज करते हैं और मतलब इतनी जबरदस्त आवाज करते हैं, जब झुंड में इकट्ठे हो जाते हैं अपन को देखना ही पड़ता है ये कहां से आवाज आ रही है, और झुंड में ही रहते हैं ज्यादातर ये, ठीक है। बड़ा पक्षी होता है। कुर्जा थे आकाश में कित जाओ की काम, इन धरो संदेश पहुंचावा उन धाम, यानी कि प्रेमी के पास में संदेशा पहुंचाना है किसका, प्रेयसी का। एक प्रेमी के पास में दो प्रेयसी का नहीं है, दो प्रेम, दो प्रेयसी है, दो प्रेमियों के पास में संदेशा जाएगा, ठीक है। चलो लीजिए स्क्रीनशॉट, बढ़ते हैं आगे। ताल छापर अभ्यारण्य, ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट है। सबसे बढ़िया चीज याद रखो ताल छापर के अंदर ताल छापर झील भी है यहाँ, ठीक है ना, बताई थी आप लोगों को खारे पानी की। तो ताल छापर में सबसे बढ़िया याद रखो कुर्जा पक्षी और कृष्ण मृग, ये सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है। अब इनके बाद में आओ थे ताल छापर के बाद में सीता माता अभ्यारण्य, कट आओला सीता माता अभ्यारण्य। अब सीता माता अभ्यारण्य जो है ना इंपॉर्टेंट है। वैसे यदि इसका विस्तार देखोगे, इसका फैलाव देखोगे ना, तो प्रतापगढ़ में ज्यादा है। वैसे आसपास का एरिया लगेगा जैसे चित्तौड़, उदयपुर, सलूम्बर ये लगेंगे, लेकिन प्रतापगढ़ में सबसे ज्यादा विस्तार है इसका। तो मेन क्या है, प्रताप, ठीक है, प्रतापगढ़ मेन है। यहाँ पे चित्तल ज्यादा पाए जाते हैं। क्या पाए जाते हैं, चीतल, इसलिए इसे क्या कहा जाता है, चीतल की मातृभूमि कहा जाता है। मैंने कहा उपनाम जहां है तो वहां तो याद रखने ही रखने हैं, ठीक है। चित्तौड़गढ़, प्रतापगढ़ बहुत मोस्ट इंपॉर्टेंट है, उदयपुर और सलूम्बर भी ध्यान में रखना है। अब ये एरिया ऐसा है जहां विंध्याचल पर्वतमाला तो हो जाती है पूरी, और अरावली पर्वतमाला जो है यहां से निकलती है, तो एक तरीके से संक्रांति क्षेत्र है। संक्रांति क्षेत्र किसे कहते हैं, जो एक दूसरे को काटते हैं या जहां पे किसी का मिलन होता है, ठीक है, वह चीज कहलाती है संक्रांति क्षेत्र। तो ये जो अभ्यारण्य है ये विंध्याचल और अरावली पर्वतमाला के संक्रांति प्रदेश में आया हुआ है। ये इस, इस तरीके से एग्जामिनर सवाल बना सकते हैं। एग्जामिनर लैंग्वेज जब तलाशते हैं ना तो ऐसी लैंग्वेज तलाशते हैं। तो जितने एग्जामिनर या पेपर सेटर क्लास देख रहे हैं तो कृपया ध्यान दें। ये मैंने आप लोगों को एक यहाँ पे लैंग्वेज बता दी है, लैंग्वेज दे दी है यहाँ से, और जो स्टूडेंट ध्यान दे रहे हैं उनके तो सही होना ही है फिर, ठीक है। तो इस तरीके से पढ़ा जाता है। चलिए, यहाँ एंटीलोप चौसिंगा पाए जाते हैं जिनके चार सींग होते हैं, ठीक है, हिरण की प्रजाति है, एंटीलोप चौसिंगा पाए जाते हैं जो इसके लिए प्रसिद्ध है। तो ये चीतल चौसिंगा आप लोगों को ध्यान रखना है, ठीक है। और इसके अलावा देखो ये उड़न गिलहरी, ठीक है। अब इसीलिए यहां पे ये चित्र शामिल किए कि आप लोगों को ये बहुत अच्छी तरीके से समझ में आ जाएगा। अब ऐसा नहीं है कि जमीन पे बैठी बैठी उड़ने लग जाए पक्षी के तरह, ऐसे नहीं है। ये क्या करती है, छलांग लगाती है एक पेड़ से दूसरे पेड़। वैसे अशोक के वृक्ष पे ज्यादा पाई जाती है ये, ठीक है। एक पेड़ से दूसरे पेड़ पे, एक ये जो महुआ होता है ना उस पे भी ज्यादा पाई जाती है।
तो जब छलांग लगाती है तो इसके ये जो ये देख रहे हो ये पैराशूट ये खुलता है इसका, तो इससे छलांग इसकी लंबी होती है और ऐसा प्रतीत होता है जैसे उड़ रही है, और बहुत लंबी छलांग लगाती है, ठीक है। तो ऐसे ही लगता है कि ये उड़ रही है, इसलिए इसे कहा जाता है उड़न गिलहरी। और स्पेशली सीता माता अभ्यारण्य जो है वो उड़न गिलहरी के लिए प्रसिद्ध है। मोस्ट इंपोर्टेंट लगा देना, ठीक है। चलिए, सर्वाधिक जैव विविधता यहाँ पे पाई जाती है, यानी कि प्राचीन काल की जो औषधियां हैं, ऐसा कहा जाता है कि जो औषधियां हिमालय में मिलती है वो हिमालय के बाद में यहाँ सीता माता अभ्यारण्य में देखने को मिलती है। तो प्राचीन जो जैव विविधता और औषधियां हैं वो यहाँ दुर्लभ औषधियां यहाँ पाई जाती है। सागवान के वृक्ष पाए जाते हैं और लवकुश नामक झरने पाए जाते हैं। और इस झरनों की क्या विशेषता है, एक झरना है ठंडा और एक झरना है गर्म, ठीक है। तो लव और कुश दोनों झरने यहाँ पाए जाते हैं। अब बिल्कुल आसान है याद रखना, देखो सीता माता के पुत्रों का नाम क्या था, लव कुश, तो ये यही आएंगे सीधे। मैं कहता हूं आप पढ़ाई में इतना लोड लेते हो या रटने की कोशिश करते हो ना, वो बिल्कुल आप छोड़ दोगे। यहां से क्लासें आपने जितनी देखी है कहीं आपको ज्यादा रटने की आवश्यकता पड़ी नहीं है, ठीक है। ज्यादातर यहां तक कि मैंने तो आंकड़े भी आप लोगों को याद ऐसे ही करवाए इसके माध्यम से, ठीक है। तो चलिए अब ये देखो, ये देख ही लिया आपने, देखो कितना मासूम चेहरा है, और जब उड़ती है ना तब बहुत खतरनाक उड़ती है ये। तो ये जो है आप लोगों को ध्यान में रखना है। चलिए लीजिए स्क्रीनशॉट। कई जना तो हाल ही होचे कि दो पांच मिनट क्लास देख ला और बिंगे बाद में है नहीं मान गुरु जी पीडीएफ दे दे तो ठीक रह जिया, इतनी देर क्लास कौन देखे। तो मैं बताऊं थे आधा घंटा की क्लास देखो, बिंगे लारे मेरी चार पांच घंटे की मेहनत है, और आप लोगों को पांच सात दस किताबें पढ़ने की जरूरत नहीं पड़े, इसलिए ये क्लास में सार आता है। या तो वो खर्चा करो, वो टाइम का भी खर्चा करो और वो सब करो, और एक सीधी सट इतनी सुविधा मैं कह रहा हूं कि नहीं मिलने वाली, ठीक है, फिर भी मिल रही है तो पढ़ने में क्या जाता है, नहीं पढ़ना मत पढ़ो, जो पढ़ रहे हैं वो सिलेक्शन लेंगे, ठीक है। चलो भाई, मैं थाने कहना भी कौन, मैं कद थे देखियो क्लास में, मैं कद कहूं भी कौन क्या थे शेयर करो रे भाई, थे सब्सक्राइब करो रे, थे शेयर करो, संख्या बढ़ाओ, संख्या बढ़ाओ, लाइव जुड़ने रे, अपन के लोग इनो है ही नहीं, पढ़ने वाले वैसे ही प्यासे जो है कुएं के पास में अपने आप आएंगे। चलो अब ये देखो कितनी बढ़िया तरीके से आप लोगों को GGD फैक्ट के माध्यम से दिया था। देखो अब मन ध्यान है कि टाबर बार के गुरुजी दिए कौन, दिए कौन मतलब दिखे नहीं, ठीक है। अब इसीलिए मैं थोड़ा सा जो है इसको यहाँ पे बड़ा कर देता हूं, जो पढ़ने वाली चीज है ना उसको बड़ा कर देते हैं अपन। चलो फिर वापस यहाँ पे ले आएंगे। अब ये जो है आखेट निषिद्ध क्षेत्र बहुत बढ़िया तरीके से आप लोगों को GGD फैक्ट के रूप में दिए थे। और फैक्ट वाली किताब जो है ना, आज क्या हो गया बुधवार, अब क्योंकि उसमें प्रिंटिंग वगैरह पूरी रंगीन हो रही है और बाइंडिंग भी बहुत अच्छी सिलाई वाली वगैरह करवा रहे हैं, तो वो आपके लगभग जो है शुक्रवार तक आ जाएगी, ठीक है, मार्केट में। जब आएगी तो एक वीडियो बनाऊंगा। अभी कई जने कहते सर क्या प्राइस रखी है, क्या है, कैसे है वो ये, जब आएगी तो विमोचन का वीडियो बनाएंगे, उसे देख लेना, हर शंका का समाधान उसके अंदर कर दिया जाएगा, ठीक है। चलो अब देखो आखेट निषिद्ध क्षेत्र सीधी सी बात है जहां पे शिकार नहीं किया जा सकता। ऐसे स्थान जहां वन्य जीव जंतु या पक्षी विशाल मात्रा में रहते, राज्य सरकार द्वारा वन्य जीव सुरक्षा अधिनियम उन्नीस सौ बहत्तर की धारा सैंतीस के अंतर्गत आखेट निषिद्ध क्षेत्र या उनकी सीमाएं निर्धारित की गई। इन क्षेत्रों में, ये सबसे इंपॉर्टेंट लाइन है, इन क्षेत्रों में शिकार करना कानूनन अपराध है, शिकार नहीं किया जा सकता इस क्षेत्र के अंदर, ठीक है, जेल हो जाती है। और राज्य में यह भी इंपॉर्टेंट, यहां से यह भी इंपॉर्टेंट, राज्य में छब्बीस हजार सात सौ उन्नीस पॉइंट चौरानवे वर्ग किलोमीटर में तैंतीस आखेट निषिद्ध क्षेत्र है। संख्या पूछी जाती है तैंतीस है। जो संख्या बड़ी है ना, आप लोग देखते हो कि सत्रह से छत्तीस पे चले गए, वो कंजर्वेशन रिजर्व है, जो इसके बाद में अपन पढ़ेंगे। ये है आखेट निषिद्ध। तो आखेट निषिद्ध में एक तो पूछी जाती है संख्या, और एक पूछा जाता है कौन सा आखेट निषिद्ध क्षेत्र कहां है, और ज्यादा से ज्यादा पूछ ले तो छोटो और बड़ो पूछ ले, बस बिंगे अलावा मतलब आखेट निषेध में की नहीं पूछे, ठीक है। और देखो ये फोटो मेरा ही है, ठीक है, कोई तारीफ करना चाहे कर सकता है। ये अब जब हम जवाई गए थे ना, जवाई कंजर्वेशन रिजर्व, वहां पे आप लोगों ने देखा होगा, ब्लॉग देखा होगा, तो उसके अंदर बताया था। अब देखो आखेट निषिद्ध क्षेत्र, राज्य में आखेट निषिद्ध क्षेत्र कितने हैं, तैंतीस है। सर्वाधिक यदि पूछे तो ध्यान रखना जोधपुर ग्रामीण और बीकानेर में पांच पांच सबसे ज्यादा। पहले जोधपुर ही काउंट होता था, अब जोधपुर ग्रामीण हो गया, तो यहाँ पे पांच पांच। और देखो यहाँ पे ये पांच पांच है। बिश्नोई समाज की जागरूकता होने के कारण यहाँ पे ज्यादा है, ठीक है, इन दोनों के अंदर। और यहाँ पे देखोगे तो बिश्नोई समाज के लोग भी ज्यादा रहते हैं, ठीक है। मैं थोड़ा सा ले लेता हूं इसको ऊपर, किसी को स्क्रीनशॉट लेना है तो वैसे मैंने दिया है ये GGD फैक्ट, ठीक है, आप लोग वहां से टेलीग्राम से ले लेना। देखो फैक्ट नंबर बता देता हूँ, टू सेवन टू नाइनटी सेवन, ठीक है, वहां से ले लेना आप, वहां पे और अच्छी तरीके से ले पाओगे, ठीक है, बढ़िया एचडी मिल जाएगा टेलीग्राम पे। देखो सबसे बड़ा पूछे तो क्या ध्यान रखना है, सबसे बड़ा जो है कोटसर संवत्सर, जो चूरू और बीकानेर के अंदर विस्तृत है। क्यों चूरू और बीकानेर कैसे हैं, पड़ोसी जिले हैं, तो इन दोनों के अंदर इसका विस्तार देखा जाता है। वैसे पूछते हैं आपको सीधा नाम तो कोटसर संवत्सर या कोट संवत्सर डायरेक्ट याद रखो, कोट संवत्सर, ठीक है, ये सबसे बड़ा है। और सबसे छोटा जो है कनक सागर, कनक सागर कहाँ है, बूंदी के अंदर, वही कनक सागर दुगारी झील जहां है वहीं पे। तो सबसे छोटा और सबसे बड़ा ये इंपॉर्टेंट है आखेट निषेध के अंदर। सबसे बड़ा कहां, चूरू बीकानेर वाला कौन सा है, कोटसर संवत्सर, ठीक है। देखो कोट कौन पहनेगा, जो बड़े आदमी होंगे वो कोट पहनेंगे, छोटे बच्चे कोट नहीं पहनेंगे, ठीक है। और कनक सागर जो है बूंदी के अंदर, छोटे बच्चे बूंदी खाएंगे, छोटे बच्चे क्या खाएंगे, बूंदी, बड़े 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 बच्चे नहीं, बड़े लोग क्या पहनेंगे, कोट, ठीक है। तो कोट सर संवत्सर बड़ा है, ठीक है, और छोटे बच्चे खाएंगे बूंदी, तो वो जो है कनक सागर बूंदी के अंदर है। इस तरीके से याद रखो, बढ़िया तरीके से याद हो गया है, कहीं कोई लोड लेने की आवश्यकता नहीं है। नोट देखो, जोधपुर ग्रामीण में स्थित जाम्भेश्वर जी राज्य का दूसरा सबसे बड़ा आखेट निषिद्ध क्षेत्र है। सबसे छोटा बता दिया और दूसरा सबसे बड़ा, तो सबसे बड़ा भी बता दिया, तो ये ये इंपॉर्टेंट है सबसे ज्यादा। इसके अलावा फिर ध्यान रखना है इनके स्थान। ले स्क्रीनशॉट ले, चलो इसके बाद आपको स्थान बताता हूं। अब कोई नहीं कह सके कि गुरुजी दिए कौन, क्योंकि बहुत बढ़िया तरीके से दिख रहा है। मैंने आप लोगों को उस हिसाब से ही मुझे ध्यान रहता है कि कहां पे क्या आवश्यकता रहेगी। अब यूं है कि मोबाइल स्क्रीन थोड़ी आड़ी करनी पड़ी, ठीक है, हाँ मोबाइल स्क्रीन थे हम यूं देखो नहीं तो इतनी की स्क्रीन मत दिखे, नीचे बस वो फालतू में मैटर दिखे चैट वगैरह, तो तो फिर गलत बात है। इसको करो ऐसे और पूरी स्क्रीन पे दिखेगा तो कहीं कहने की आवश्यकता नहीं, ठीक है। चलो अब देखो कौन कौन से, मैं क्या कह रहा हूं, क्षेत्रफल भले लिखा हुआ है, आप लोगों को देख लेना आप लोगों की सुविधा के लिए। न तो ये सबके क्षेत्रफल याद होने हैं और न यहाँ पे दिमाग लगाना है। मैं पढ़ाऊंगा जब भी मैं बोलूंगा नहीं, इनको नहीं होते याद और नहीं पूछे जाते क्षेत्रफल, ठीक है, लेकिन फिर भी जो है शामिल किया है। पूछा जाता है स्थान, ठीक है, वो वो ज्यादा ध्यान देना है। देखो रामदेवरा, अब रामदेव जी मंदिर कटे है, रूणीचा जैसलमेर, तो कहाँ है? जैसलमेर के अंदर। किस लिए प्रसिद्ध है? कांटे वाली छिपकली, गोडावन, चिंकारा है। ये बड़ी विशेष विवरण साथ में देखना है, ठीक है। उजला, उजला कहाँ है? जैसलमेर के अंदर चिंकारा पाया जाता है। जामेश्वर जी कहाँ है? जोधपुर ग्रामीण के अंदर चिंकारा और मरु लोमड़ी, जो दूसरा बड़ा बताया था ना वो यही है, ठीक है। गुड़ा बिश्नोई जोधपुर ग्रामीण के अंदर है चिंकारा और काला हिरण। डोली या डोल धवा भी कहवे इन्हें, क्या कहवे? डोल धवा या डोली, तो डोली कहाँ है? ये भी जोधपुर ग्रामीण के अंदर चिंकारा और काला हिरण। फिर देखो साथिन, साथिन भी जोधपुर ग्रामीण के अंदर काला हिरण और चिंकारा, ठीक है। लोहावट ये चला गया फलोदी के अंदर, पहले ये सारे जोधपुर के अंदर आते थे, अब चला गया लोहावट फलोदी, जाम्भोजी से जुड़ा हुआ भी स्थल है, ठीक है। फलोदी के अंदर चिंकारा और मरु लोमड़ी। देचू, देचू भी कहां चला गया? फलोदी के अंदर चला गया, और यहाँ पे भी चिंकारा और मरुबिल्ली। फिटकासनी, फिटकासनी भी जोधपुर के अंदर है, और ये जोधपुर में जितने हैं ना, यहाँ सबसे ज्यादा मतलब बिश्नोई समाज के लोग ज्यादा रहते हैं, और बिश्नोई समाज के लोग राजस्थान में सबसे ज्यादा वन्यजीव प्रेमी है, ठीक है, और वन्य जीव संरक्षण के लिए सबसे ज्यादा प्रयास इनके द्वारा किए जाते हैं। तो फिटकासनी जोधपुर ग्रामीण, चिंकारा ज्यादा है, ठीक है। मुकाम बीकानेर, चिंकारा और काला हिरन। देशनोक कहाँ है? बीकानेर, चिंकारा। जोड़बीड़ कहाँ है या जोहड़बीड़ कहाँ है? बीकानेर। दियात्र ये भी बीकानेर, और बज्जू भी बीकानेर, ठीक है। तो ये एक बार इसका स्क्रीनशॉट लो, अभी एक स्लाइड और है आखेट निषिद्ध की, ठीक है, लो बहुत बढ़िया क्लियर दिख रहा है एकदम, ठीक है। चलो ये आखेट निषिद्ध की एक और आप लोगों के स्लाइड आ गई, जिसको पार्ट टू के माध्यम से दिया गया था, और ये दिया था तीन सौ फैक्ट। अब वो 297 था, ये तीन सौ इसलिए था कि बीच में कुछ इवेंट आ गए थे उन दिनों में, और इवेंट आता है तो अपनी इवेंट से रिलेटेड GGD फैक्ट की पोस्ट रहती है, कोई ना कोई दिवस आया बीच में, है ना, तब वो बीच में दिया गया था। किन मैसेज आए?
हाँ तो देखो अब जो है इसके अलावा धोरीमना कहाँ है? बाड़मेर के अंदर, और चिंकारा लोमड़ी है यहाँ। रोटू नागौर के अंदर चिंकारा और काला हिरन। जरोदा नागौर के अंदर सियार ज्यादा पाए जाते हैं। सांचौर, अब सांचौर जिले में ही चला गया, चिंकारा, भारतीय लोमड़ी, सियार ये पाए जाते हैं। जवाई बांध ये जो है पाली सुमेरपुर, ठीक है, ये हमारे यहाँ से आठ किलोमीटर है सुमेरपुर से, तो ये यहाँ पे। और इस ये किस लिए आखेट निषिद्ध है? मगरमच्छ ज्यादा पाए जाते हैं, वैसे पैंथर और मगरमच्छ दोनों ध्यान रखना है, ठीक है। शोरसेन बारा के अंदर जहां गोडावन ज्यादा पाए जाते हैं, और सांखलिया अब चला गया केकड़ी के अंदर। पहले पढ़ते थे सांखलिया, अपन पढ़ते थे अजमेर, अब सांकलिया चला गया है केकड़ी के अंदर जहां गोडावन ज्यादा पाए जाते हैं, ठीक है। एक तो देखो राष्ट्रीय मरु उद्यान में, एक ये शोरसेन और सांकलिया, यहाँ पे गोडावन ज्यादा पाए जाते हैं, ठीक है। इसके अलावा देखो तिलोरा, तिलोरा कहाँ है? अजमेर। गगवाना कहाँ है? अजमेर। संवत्सर कहाँ है? चूरू, ये आप लोगों को अभी बताया वो वाला चूरू बीकानेर, चूरू और ऑब्लिक में बीकानेर भी करना, ऑब्लिक में बीकानेर भी करना। मेनार चित्तौड़गढ़, कंवालजी सवाई माधोपुर, बागदड़ा उदयपुर, बलडोद अलवर, जोड़िया अरवर, संथाल जयपुर, महला जयपुर, रानीपुरा टोंक और कनक बूंदी, यानी कनक सागर जो है वो सबसे छोटा है। इसमें भी आप लोगों को स्थान ही ध्यान रखना है सभी के, आखिर निश्चित क्षेत्र में स्थान और जो स्टार्ट में छोटा बड़ा बताया ना वो ध्यान में रखना है, ठीक है। बड़ा कोट से ध्यान रखना, छोटा बूंदी खाते हैं बच्चे थे छोटा है, ठीक है, इस तरीके से याद रखना। जो याद रखने वाली चीजें हैं वो मैंने आप लोगों को याद करवा दी है, ठीक है। ले स्क्रीनशॉट ले लियो। अब बड़ा आपा कंजर्वेशन रिजर्व, ठीक है। कंजर्वेशन रिजर्व भी स्पेशल किसी न किसी प्राणी के लिए, वन्य जीव के लिए रिजर्व एरिया होता है कि भाई ये जो है इनके लिए रिजर्व है, वो उसको फिर उस तरीके से विकास किया जाता है। और इसमें भी मैं आप लोगों को बता दूं, इसमें भी पूछे जाते हैं आप लोगों को क्या, सिर्फ स्थान पूछे जाते हैं इसमें भी, ठीक है। इसमें भी क्या पूछे जाते हैं, सिर्फ स्थान। देखो पहले इनकी संख्या कम थी, मतलब आप यदि देखोगे तो अभी अभी में साल भर में बहुत बढ़ गए, पहले सोलह के समथिंग थी और अभी अभी में साल भर में बढ़कर जो इनकी संख्या हो गई है छत्तीस। तो अब वर्तमान में कंजर्वेशन रिजर्व कितने हैं ये पूछे तो ध्यान रखना छत्तीस। हो सकता है थोड़े समय में और बढ़े, तो और बढ़ेंगे तो आप लोगों को इंफॉर्मेशन दे दी जाएगी। अभी ध्यान रखना छत्तीस है और छत्तीस के ही स्थान ध्यान रखना है, ठीक है। और ये नए जिलों के अनुसार अपडेटेड है, ओ देखना एक बार, ठीक है, याद तो थान करना ही है। बिशलपुर अब चला गया केकड़ी के अंदर, ठीक है, प्रथम संरक्षित क्षेत्र ये था, अब कहां चला गया, केकड़ी के अंदर चला गया। पहले बिशलपुर क्या पढ़ते थे, टोंक पढ़ते थे, ठीक है। सुंदा माता जालोर और सिरोही के अंदर, अब सुंदा माता कंजर्वेशन रिजर्व जो है वो भालू के लिए रिजर्व है। और आप लोगों को बता दूं जसवंतपुरा की पहाड़ियां, वहां पे जो है सुंदा माता का मंदिर है और ये भालू के लिए कंजर्वेशन रिजर्व। ये वही सुंदा माता का मंदिर है जहां पे राजस्थान का पहला रोप वे लगाया गया था, ठीक है। चलिए शाकंभरी ये कहां है? सीकर और नीम का थाना। बीड़ ये कहां है? झुंझुनू। उमेदगंज पक्षी विहार कहां है? कोटा। बांसियाल कहां है? खेतड़ी। और खेतड़ी वर्तमान में कहां चला गया? नीम का थाना के अंदर। खेतड़ी महल जो है वो झुंझुनू में ही है, लेकिन खेतड़ी स्पेशल जो स्थान है वो चला गया नीम का थाना के अंदर। ये जवाई बांध लेपर्ड देखो ये दो है इसके, ठीक है, प्रथम और द्वितीय, ये दोनों के दोनों पाली सुमेरपुर के अंदर ही है, आप मान के चलो सुमेरपुर पाली, ठीक है। शाहबाद तलाई बारह के अंदर, बागदड़ा क्रोकोडाइल उदयपुर के अंदर, झालाना आमागढ़ जयपुर के अंदर, अरवर गांव ये है आप लोगों के खरमोर के लिए, खरमोर है मतलब केकड़ी के अंदर, ठीक है। चलिए खींचन फलोदी क्या है? पुरजा पक्षी ज्यादा है। हमीरगढ़ भीलवाड़ा, बांध आमली बारह, बीड़ मुहाना ए जयपुर, बीड़ मुहाना बी भी है, जो बीड़ मुहाना बी है वो सबसे छोटा कंजर्वेशन रिजर्व है राजस्थान का, ठीक है। गंगा भैरव घाटी अजमेर के अंदर है, बीड़ फतेहपुर सीकर के अंदर, जोड़ बीड़ बीकानेर के अंदर, ठीक है। गुड़ा बिश्नोईयान कंजर्वेशन जोधपुर ग्रामीण के अंदर, गोगेलाव नागौर, रोटू नागौर, शाहबाद के जंगल बारह, देखो शाहबाद तलाई अलग है और शाहबाद के जंगल अलग है, शाहबाद के जंगल बाद में बना है, ठीक है, बारह के अंदर। बांसियाल नीम का थाना के अंदर, मनसा माता ये उदयपुर वाटी के अंदर है जो नीम का थाना में चला गया अब। रणखार सांचोर में जंगली गधों के लिए प्रसिद्ध है। बीड़ घास फुलिया खुर्द शाहपुरा के अंदर, बीड़ वाड़ा खेड़ा सिरोही के अंदर, बीड़ वाड़ा खेड़ा को बहुत अभी डेवलप कर रहे हैं, बजट बहुत सारा पास हुआ है इसके लिए। रामगढ़ कुंजी सुनवास ये है बारह के अंदर। सोरसेन प्रथम, सोरसेन द्वितीय और सोरसेन तृतीय साथ में ले लिए सारे, तीनों ही कहां है? बारह के अंदर, ठीक है। बालेश्वर नीम का थाना के अंदर, बीड़ मुहाना बी जयपुर, अमरक महादेव लेपड़ उदयपुर और महिसर उदयपुर। तो कुल मिला के आप लोगों को ध्यान रखना है इसमें स्थान, ये याद रखना है। तो कंजर्वेशन रिजर्व मैं चाहता तो आप लोगों को कह देता कि आप लोगों को मैंने फैक्ट में भी दिए हैं या पढ़ लेना आप उसमें से, लेकिन एक बार बता दिया क्योंकि साथ में कुछ एक्स्ट्रा जानकारी तो मिलती ही मिलती है, ठीक है। अब इसके अलावा देखो सबसे ये इंपॉर्टेंट लगाना इसमें, ये सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है। अब पहले जो छोटा था वो बदल चुका है, अब आपको ये याद रखना है सबसे छोटा कंजर्वेशन रिजर्व वर्तमान में बीड़ मुहाना बी 0.10 किलोमीटर स्क्वायर और सबसे बड़ा कंजर्वेशन रिजर्व शाहबाद के जंगल 189.39 किलोमीटर स्क्वायर, ठीक है। तो ये सबसे छोटा और सबसे बड़ा अब बदल चुके हैं, अब इसके अनुसार ही ध्यान रखना है। चलो भैया स्क्रीनशॉट ले लीजिए। तो कुल मिला के आप लोगों के कंजर्वेशन रिजर्व वगैरह ये पूरे हुए, और ये इसकी मैंने कल ही कल की क्लास में भी बताया था और टेलीग्राम पे भी बता दिया है कि जो करंट अफेयर्स की जिसके अंदर भी राजस्थान करंट अफेयर्स पूछा जाता है उसकी मंथ वार, ठीक है, मंथ वाइज टॉप टॉपिक वाइज कह सकते हो आप, टेस्ट सीरीज लॉन्च कर दी गई है। अभी पांच दिन तक, आज का दिन भी शामिल है उसमें, इसकी प्राइस जो है पैंतालीस रुपए रहेगी, प्लस जीएसटी जुड़ेगा तो मतलब 53 के समथिंग ये आपको पड़ेगी। उसके बाद में इसकी प्राइस होगी 51, यानी कि फिर जीएसटी जुड़ के 60 के करीब पड़ेगी। और मैंने आप लोगों को बता दिया कि अभी अप्रैल तक टेस्ट जुड़ गए, मई का जुड़ जाएगा, 20 जून तक मई का भी जुड़ जाएगा, फिर जैसे ही महीना पूरा होता है उसके 10-12 दिन 15 दिन के अंदर अगले महीने का टेस्ट जुड़ेगा। ऐसे करते दिसंबर तक के टेस्ट जुड़ेंगे और अक्टूबर 2023 से लगा के दिसंबर 2024 तक के टेस्ट इसमें जुड़ेंगे। इसके अलावा 4 से 5 मेगा टेस्ट जुड़ेंगे दिसंबर 2024 के बाद, जिसमें जो भी प्रश्न छूटे होंगे या विविध या जो भी पुरस्कार वगैरह अलग से देने होंगे वो सारे के सारे जुड़ेंगे। हर टेस्ट के अंदर इसमें 50 प्रश्न आपको मंथवार मिलने वाले हैं और सबकी व्याख्या, सबकी शानदार व्याख्या, यानी कि एक महीने का आप अभ्यास करोगे तो लगभग 50 प्रश्न के माध्यम से व्याख्या को देखोगे तो कम से कम 150 से 200 फैक्ट एक मंथ के आप लोगों के कवर हो रहे हैं यहाँ से। और ये प्रयास सिर्फ किया जा रहा है GGD पे, चूकना है ही नहीं, जाके सीधे जो है एनरोल हो जाना। और जिसके यदि यूं लगे कि सर हमने एनरोल हो गए, पैसे भी घट गए और चालू नहीं हुआ, तो ऐप में ही होम स्क्रीन पे व्हाट्सएप बटन दे रखा है, वहां से सीधा टेक्निकल टीम को मैसेज करो, 12 घंटे के अंदर अंदर वहां चालू हो जाएगी। कॉल का प्रयास नहीं करना, कई जने व्हाट्सएप कॉल का प्रयास करते हैं, नहीं, वहां व्हाट्सएप कॉल का प्रयास नहीं करना है, कॉलिंग की कोई सुविधा नहीं है, सिर्फ मैसेज लिख के छोड़ना है। वहां से आपके पास में एक मैसेज आएगा जिसमें जो इन्फॉर्मेशन मांगी जाएगी वो देनी है, आप लोगों की चेक करके शुरू हो जाएगी और जैसे शुरू हो गया आप लोगों को इन्फॉर्मेशन उसी नंबर पे वापस मिल जाएगी। इतना सा काम है, ठीक है, कोई मेल वगैरह कुछ नहीं करना, सिर्फ जिसके चालू नहीं हो वहां। और ऐसा नहीं कि वहां व्हाट्सएप का बटन दिया हो तो आप दावे जो पूछो थे, कोई भी सवाल पूछो, यूं नहीं है, वहां कोई जवाब नहीं दिया जाएगा। सर की किताब कब आ रही है, साइंस की क्लास कब आ रही है, ये फलाना टीम का, दिन भर के कई सवाल वहां आते हैं लेकिन उनका जवाब नहीं दिया जाएगा। जितनी इंफॉर्मेशन है यहाँ यूट्यूब के माध्यम से और टेलीग्राम के माध्यम से ही मिलेगी, इसके अलावा कहीं कोई इंफॉर्मेशन मिलनी नहीं है, तो फालतू परेशान नहीं होना है, ठीक है। चलिए बढ़िया तरीके से पढ़े, मौज करो, राज करो, मिलते हैं अगली क्लास में, अगले वीडियो में। तब तक के लिए राम राम, जय हिंद।